बॉक्स ओफिस पर एनिमल की गरत से सब चाक चौबंध हो गया है यह फिल्म बॉलिवुड इंडस्ट्री के लिए इतनी सेफ गेम बनकर आई है जो शायद ही किसी ने सोचा होगा कि सलमान की टाइगर 3 से जाता रन्बीर कपूर की एनिमल कमा लेगी और बॉक्स ओफिस पर धीले होते खेल को चाहर चान लगा जाएगी हाला कि अभी फिल्म के जाने का टाइम हुआ नहीं है बलकि अभी तो एनिमल धंग से या यू कह लीचिए कि पूरी तरहा से बॉक्स ओफिस पर आई भी नहीं है अभी तो फिल्म को रिलीज हुए सिर्फ तीन दिन बीते हैं लेकिन इन तीन दिनों में इस मूवी ने अपनी वर्ल्ड वाइड प्रेजिंस ऐसी बना डाली है कि इसके आगे जवान भी फुस हो गई है यकीन नहीं होता तो एक बार वीकेंड कलेक्शन पर नज़र डाले फिल्म के तीसे दिन के कलेक्शन पर एक नज़र डाले तो बॉक्स ओफिस ट्रैकर सेक्निल डॉट कॉम के आकडों के मताबिक एनिमल ने तीसरे दिन 72.50 करोड की कमाई भारत में की है एक लीडिंग वेबसाइट के रिपोर्ट की माने तो गैंक्स्टर बेस्ट आक्शन ड्रामा एनिमल रिलीस के पहले दिन से ही देश और दुनिया भर के बॉक्स ओफिस पर तहल का मचा रही है पिंक विल्ला ने अपनी हालिया रिपोर्ट चापी है जिसमें उन्होंने फिर्म के वर्ल्ड वाइट तीन दिनों के कलेक्शन पर बोलते हुए लिखा है कि एनिमल ने 340 करोड का कलेक्शन कर रिकॉर्ड बना लिया है इसमें वीकेंड में भारत में 233 करोड रुपे का कारोबार किया गया है जबकि शुर्वाती अनुमान के मताबिक विदेशी कारोबार 106 करोड रुपे यानि की 12.4 मिलियन अमेरिकी डॉलर है बता दे कि इसी के साथ एनिमल ने पठान और गदर्टू का फर्स्ट वीकेंड कलेक्शन स्पॉल कर डाला है हाला कि डोमेस्टिक लेवल पर एनिमल जवान से पीछे रह गई है लेकिन वर्ल्ड वाइड लेवल पर इस टकर ने काफी भयंकर रूप ले लिया है वहीं अगर दो दिनों के कलेक्शन की बात करें तो जहां पहले दिन 63.8 करोड की कमाई एनिमल ने की थी जिसमें हिंदी में 54.75 करोड तेलगू में 8.55 करोड तमिल में 4 लाग कनडा में 9 लाग और मल्यालम में 1 लाग की कमाई की थी जबकि दूसरे दिन 66.2 करोड में हिंदी में 58.3 करोड तेलगू में 7.3 करोड तमिल में 5 लाग और कनडा में 9 लाग और मल्यालम में 1 लाग का कलेक्शन फिल्म ने किया है आपने भी अगर फिल्म देख लिए है तो कॉमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा कि मूवी आपको कैसे लगी बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फॉमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं